प्रमुख चिन्ह तथा प्रतीक। कलम संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक। कमल का फूल संस्कृति एवं सभ्यता का प्रतीक। रेड क्रॉस डॉक्टरी सहायता एवं अस्पताल का प्रतीक। लाल झंडा क्रांति या खतरे का सूचक। काला झंडा विरोध का प्रतीक। पीला झंडा संक्रामक रोगग्रस्त लोगों को ले जाने वाले वाहन पर लगा झंडा। उल्टा झंडा संकट का प्रतीक। झुका झंडा राष्ट्रीय शोक का प्रतीक। सफेद झंडा संधि या समर्पण का प्रतीक। लाल त्रिकोण परिवार नियोजन का प्रतीक। कबूतर पक्षी शांति का प्रतीक। लाल प्रकाश खतरा या यातायात रोकने का प्रतीक। हरा प्रकाश यातायात को जाने का संकेत। आंखों पर बंधी पट्टी और हाथ में तराजू लिए स्त्री न्याय का प्रतीक। बाहां पर काली पट्टी शोक, विरोध और दुख का प्रतीक। एक दूसरे को काटती दो हड्डियां और ऊपर खोपड़ी बिजली का खतरा। चक्र प्रगति का प्रतीक। ऑलिव की शाखा शांति का प्रतीक। तेरह विभिन्न देशों के राजनीतिक दल। देश एक संयुक्त राज्य अमेरिका, राजनीतिक दल रिपब्लिकन पार्टी, डेमोक्रेटिक पार्टी। देश दो इराक, राजनीतिक दल बाथ पार्टी। देश तीन इजराइल, राजनीतिक दल Labour Party, Likud Party, Hadash Party और शास पार्टी। देश चार फ्रांस, राजनीतिक दल Socialist Party, National Front Union for French Democracy. देश पांच ऑस्ट्रेलिया, राजनीतिक दल लिबरल पार्टी, लेबर पार्टी। देश छह बांग्लादेश, राजनीतिक दल Bangladesh National Party, Awami League, Jatiya Party. देश सात नेपाल, राजनीतिक दल Nepali Communist Party, Nepali Congress Party. देश आठ चीन, राजनीतिक दल चीनी कम्युनिस्ट पार्टी। देश नौ श्रीलंका, राजनीतिक दल United National Party, Freedom Party. देश दस दक्षिण अफ्रीका, राजनीतिक दल अफ्रीकी National Congress, National Party, Inkatha Freedom Party. देश ग्यारह यूनाइटेड किंगडम, राजनीतिक दल Conservative Party, Labour Party, Liberal Democratic Party. देश बारह रूस, राजनीतिक दल लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी, रशाज चायस और कम्युनिस्ट पार्टी। देश तेरह भारत, राजनीतिक दल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी। और देश चौदह पाकिस्तान, राजनीतिक दल मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। चौदह, प्रमुख देशों के सरकारी दस्तावेज़। एक, ग्रीन बुक, इटली और ईरान की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। दो, व्हाइट बुक, पुर्तगाल, चीन और जर्मनी की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। तीन, ब्लू बुक, ब्रिटिश सरकार का सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। चार, येलो बुक, फ्रांस सरकार की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। पाँच, ऑरेंज बुक, नीदरलैंड सरकार की रिपोर्ट या प्रकाशन। छह, व्हाइट पेपर, ब्रिटेन और भारत सरकार की किसी विशेष विषय पर रिपोर्ट। सात, ग्रे बुक, बेल्जियम और जापान की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन। और आठ, जॉइंट पेपर, दो या दो से अधिक सरकारों की संयुक्त रिपोर्ट या प्रकाशन। पंद्रह, विश्व के प्रमुख समाचार पत्र एवं प्रकाशन स्थल। समाचार पत्र द टाइम्स, प्रकाशन स्थल लंदन। समाचार पत्र डेली मिरर, प्रकाशन स्थल लंदन। समाचार पत्र ली फिगारो, प्रकाशन स्थल पेरिस। समाचार पत्र इजवेस्तिया, प्रकाशन स्थल मॉस्को। समाचार पत्र डॉन, प्रकाशन स्थल कराची। समाचार पत्र द आइलैंड, प्रकाशन स्थल कोलंबो। समाचार पत्र ईस्टर्न सन, प्रकाशन स्थल सिंगापुर। समाचार पत्र अल अहरम, प्रकाशन स्थल काहिरा। समाचार पत्र मर्डेका, प्रकाशन स्थल जकार्ता। समाचार पत्र वॉशिंगटन पोस्ट, प्रकाशन स्थल वॉशिंगटन। समाचार पत्र न्यूयॉर्क टाइम्स, प्रकाशन स्थल न्यूयॉर्क। समाचार पत्र स्टार, प्रकाशन स्थल जोहान्सबर्ग। समाचार पत्र द टाइम्स ऑफ इंडिया, प्रकाशन स्थल भारत। समाचार पत्र गार्डियन, प्रकाशन स्थल लंदन। समाचार पत्र डेली मेल, प्रकाशन स्थल लंदन। समाचार पत्र लामांद, प्रकाशन स्थल पेरिस। समाचार पत्र प्रावदा, प्रकाशन स्थल मॉस्को। समाचार पत्र बांग्लादेश ऑब्जर्वर, प्रकाशन स्थल ढाका। समाचार पत्र खलीज टाइम्स, प्रकाशन स्थल दुबई। समाचार पत्र मैनिची सिम्बुन, प्रकाशन स्थल टोक्यो। समाचार पत्र पीपल्स डेली, प्रकाशन स्थल बीजिंग। समाचार पत्र ला रिपब्लिका, प्रकाशन स्थल रोम। समाचार पत्र डेली न्यूज, प्रकाशन स्थल न्यूयॉर्क। समाचार पत्र फाइनेंशियल टाइम्स, प्रकाशन स्थल लंदन। समाचार पत्र इंडिपेंडेंट, प्रकाशन स्थल लंदन। समाचार पत्र द हिंदू, प्रकाशन स्थल चेन्नई।
सोलह, विश्व की प्रमुख गुप्तचर संस्थाएँ। एक, सेंट्रल एक्सटर्नल लेंजर डिपार्टमेंट, देश चीन। दो, Australian security and intelligence organisation, देश ऑस्ट्रेलिया। तीन, केजीबी या जीआरयू, देश रूस। चार, ब्यूरो ऑफ़ स्टेट सिक्योरिटी, देश दक्षिण अफ्रीका। पाँच, एमआई मिलिट्री इंटेलिजेंस। फाइव एवं six, special branch joint intelligence organisation, देश यूनाइटेड किंगडम। छः, इंटर सर्विसेज़ इंटेलिजेंस आईएसआई, देश पाकिस्तान। सात, research and analysis wing RAW, intelligence bureau IB, central bureau of investigation CBI, देश भारत। आठ, central intelligence agency CIA, federal bureau of investigation FBI, देश यूएसए। नौ, मोसाद, देश इजराइल। दस, मुखबरात, देश मिस्र। ग्यारह, नाइचो, देश जापान। बारह, सावाक, देश ईरान। और तेरह, अल मुखबरात, देश इराक। सत्रह, विभिन्न देशों की संसद। भारत, संसद का नाम संसद। मिस्र, संसद का नाम पीपल्स असेंबली। पाकिस्तान, संसद का नाम नेशनल असेंबली। ब्रिटेन, संसद का नाम पार्लियामेंट। जर्मनी, संसद का नाम बुंडस्टेग। यूएसए, संसद का नाम कांग्रेस। बांग्लादेश, संसद का नाम जातीय संसद। ताइवान, संसद का नाम युआन। इजराइल, संसद का नाम नेसेट। जापान, संसद का नाम डाइट। मालदीव, संसद का नाम मजलिस। ऑस्ट्रेलिया, संसद का नाम पार्लियामेंट। स्पेन, संसद का नाम कोर्टेस। नेपाल, संसद का नाम राष्ट्रीय पंचायत। रूस, संसद का नाम ड्यूमा। चीन, संसद का नाम नेशनल पीपल्स कांग्रेस। फ्रांस, संसद का नाम नेशनल असेंबली। ईरान, संसद का नाम मजलिस। भूटान, संसद का नाम सोंगडू। मलेशिया, संसद का नाम दीवान निगारा। अफ़गानिस्तान, संसद का नाम शोरा। स्विट्जरलैंड, संसद का नाम फेडरल असेंबली। तुर्की, संसद का नाम ग्रैंड नेशनल असेंबली और कनाडा, संसद का नाम पार्लियामेंट।
अठारह, संयुक्त राष्ट्र संघ। संयुक्त राष्ट्र अथवा यूनाइटेड नेशन का नाम अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा प्रदान किया गया। संयुक्त राष्ट्र की रूपरेखा का निर्माण करने के लिए बड़े राष्ट्रों के प्रतिनिधियों का सम्मेलन 21 अगस्त 1944 ईस्वी को वॉशिंगटन के डम्बार्टन ऑक्स भवन में आयोजित किया गया, जो 7 अक्टूबर 1944 ईस्वी तक चला। तत्कालीन सोवियत रूस के क्रीमिया प्रदेश के याल्टा नगर में 4 फरवरी 1944 ईस्वी को ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल, सोवियत राष्ट्रपति स्टालिन तथा अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट का एक शिखर सम्मेलन हुआ, जिसमें सुरक्षा परिषद में मतदान प्रणाली पर निर्णय लिया गया। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को हुई। संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्य देशों की संख्या इक्यावन थी। 26 जून 1945 ईस्वी को अधिकार पत्र पर तो केवल 50 राष्ट्रों के प्रतिनिधियों ने हस्ताक्षर किए थे। बाद में इस पर हस्ताक्षर कर पोलैंड इक्यावनवां संस्थापक सदस्य देश बना था। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों की संख्या एक सौ इक्यानवे है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। इसका भवन सत्रह एकड़ ज़मीन पर उनतालीस मंजिल का है, जो मैनहट्टन द्वीप में बना है। ये सत्रह एकड़ भूमि जॉन डी रॉकफेलर ने दान में दी थी। इसी में इसका सचिवालय है। संघ का मुख्य कार्यालय सन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में बनकर तैयार हुआ। यहाँ इसकी महासभा की प्रथम बैठक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में आयोजित की गई। संयुक्त राष्ट्र संघ का ध्वज। संयुक्त राष्ट्र संघ के ध्वज की पृष्ठभूमि हल्की नीली है और उस पर श्वेत रंग से राष्ट्र संघ का प्रतीक बना है। ये प्रतीक है दो जैतून की वक्राकार शाखाएँ जो ऊपर से खुली हैं और उनके बीच विश्व का मानचित्र बना है। संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषाएँ। कार्य करने वाली भाषाएँ दो हैं, अंग्रेज़ी और फ्रेंच। अन्य भाषाएँ जिन्हें राष्ट्र संघ की मान्यता प्राप्त है, चीनी, रशियन, अरबी तथा स्पेनिश। संयुक्त राष्ट्र संघ का बजट। संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अनुच्छेद 17 के अनुसार बजट पर विचार करने एवं उसे अनुमोदित करने की जिम्मेवारी महासभा की है। इसका नियमित बजट महासभा द्वारा हर दूसरे वर्ष अनुमोदित किया जाता है। बजट महासचिव द्वारा पेश किया जाता है। वर्तमान में संयुक्त राज्य अमेरिका संयुक्त राष्ट्र के व्यय का 25 प्रतिशत, जापान 20 प्रतिशत, जर्मनी 9.85 प्रतिशत, फ्रांस 6.54 प्रतिशत, इटली 5.43 प्रतिशत, यूके 5.092 प्रतिशत, कनाडा 2.73 प्रतिशत, रूसी संघ एक दशमलव शून्य सात सात प्रतिशत तथा भारत शून्य दशमलव दो नौ नौ प्रतिशत का योगदान करता है।
संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग। इसके छह अंग हैं। एक, महासभा, जनरल असेंबली। दो, सुरक्षा परिषद, सिक्योरिटी काउंसिल। तीन, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। चार, प्रन्यास परिषद, ट्रस्टीशिप। पाँच, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ़ जस्टिस। और छह, सचिवालय, सेक्रेटरिएट। नोट, नीदरलैंड्स में हेग स्थित अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अतिरिक्त सभी अंग संयुक्त राष्ट्र के न्यूयॉर्क स्थित मुख्यालय में हैं। एक, महासभा, जनरल असेंबली। इसमें सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं, इसलिए इसे विश्व की लघु संसद भी कहा गया है। प्रत्येक देश इसमें अपने पाँच प्रतिनिधि भेज सकता है, परंतु उसका वोट सिर्फ़ एक ही होता है। महत्वपूर्ण प्रश्नों जैसे शांति एवं सुरक्षा से जुड़े मुद्दे, नए सदस्यों को प्रवेश और बजट निर्णय के लिए दो तिहाई बहुमत की ज़रूरत होती है। महासभा का नियमित सत्र हर साल सितंबर माह के तीसरे मंगलवार को शुरू होकर दिसंबर के मध्य तक चलता है। प्रत्येक नियमित सत्र की शुरुआत पर महासभा एक नए अध्यक्ष, 21 उपाध्यक्ष और महासभा के साथ मुख्य समितियों के अध्यक्षों का चुनाव करती है। नियमित सत्र के अलावा महासभा की सुरक्षा परिषद के आग्रह पर विशेष सत्र आयोजित किए जा सकते हैं। सुरक्षा परिषद की संस्तुति पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश, नए देशों को सदस्यता, महासचिव की नियुक्ति, राष्ट्र संघ का बजट पारित करना आदि महासभा के कार्य हैं। दो, सुरक्षा परिषद, सिक्योरिटी काउंसिल। ये संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य अंग है और एक प्रकार से कार्यपालिका है। संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना सुरक्षा परिषद की मुख्य जिम्मेवारी है। इसी कारणवश एक मुहावरे के रूप में इसे दुनिया का पुलिसमैन भी कहा गया है। इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, जिनमें पाँच स्थायी सदस्य और दस अस्थायी सदस्य हैं। पाँच स्थायी सदस्य हैं अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। अस्थायी सदस्यों का निर्वाचन महासभा अपने दो तिहाई बहुमत से दो वर्षों के लिए करती है। सुरक्षा परिषद के प्रत्येक सदस्य का एक वोट होता है। प्रक्रिया संबंधी मामलों में निर्णय के लिए पंद्रह में से नौ सदस्यों द्वारा सकारात्मक मतदान आवश्यक होता है, जिसमें पाँचों स्थायी सदस्य देशों का सकारात्मक मत आवश्यक होता है।
पांचों स्थायी सदस्य देशों की सहमति को महान शक्तियों की आम सहमति और वीटो शक्ति के रूप में माना जाता है। यदि कोई स्थायी सदस्य किसी निर्णय से सहमत नहीं है तो वो नकारात्मक मतदान करके अपने वीटो के अधिकार का उपयोग कर सकता है। इस दशा में पंद्रह में चौदह सदस्य देशों के समर्थन के बावजूद प्रस्ताव स्वीकृत नहीं होते। यदि कोई स्थायी सदस्य किसी निर्णय का समर्थन नहीं करता और उस निर्णय को रोकना भी नहीं चाहता तो वो मतदान की प्रक्रिया के दौरान अनुपस्थित रह सकता है। सोवियत संघ ने वीटो का उपयोग सबसे अधिक बार किया है। अमेरिका ने वीटो का उपयोग सर्वप्रथम मार्च 1971 ईस्वी में रोडेशिया के प्रश्न पर किया था। चीन ने सर्वप्रथम वीटो का प्रयोग अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में बांग्लादेश के विश्व संस्था में प्रवेश के प्रश्न पर किया। तीन, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। वर्तमान में आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की सदस्य संख्या चौवन है। प्रारंभ में सदस्य संख्या अठारह थी। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में संशोधन के बाद सदस्यों की संख्या 27 कर दी गई। फिर 24 सितंबर 1973 ईस्वी के संशोधन के बाद इसकी सदस्य संख्या चौवन कर दी गई। इसके सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। ये एक स्थायी संस्था है, परंतु उसके एक तिहाई सदस्य प्रतिवर्ष पद मुक्त होते हैं, परंतु अवकाश ग्रहण करने वाला सदस्य पुनः निर्वाचित हो सकता है। परिषद में प्रत्येक सदस्य राज्य का ही एक प्रतिनिधि होता है। इसमें निर्णय साधारण बहुमत से होता है। आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की बैठकें वर्ष में दो बार होती हैं, अप्रैल में न्यूयॉर्क में और जुलाई में जेनेवा में। परिषद अपना कार्य विभिन्न प्रकार के आयोगों, स्थायी समितियों तथा विशेष संस्थाओं के माध्यम से पूरा करती है। कुछ आयोगों के नाम यहाँ पर बताए जा रहे हैं। एक, आर्थिक और रोजगार आयोग। दो, जनसंख्या और यातायात आयोग। तीन, मानवीय अधिकार आयोग। चार, संयुक्त राष्ट्र बाल संकट कोष यूनिसेफ। चार, प्रन्यास परिषद ट्रस्टीशिप। संयुक्त राष्ट्र संघ ने राष्ट्र संघ की मैंडेट व्यवस्था के स्थान पर न्यास पद्धति को ग्रहण किया और उसके संचालन के लिए न्यास समिति का निर्माण किया। न्यास पद्धति का मूल सिद्धांत ये है कि इस समय कुछ पिछड़े हुए अल्पविकसित और आदिम दशा वाले प्रदेशों के निवासी इस योग्य नहीं हैं कि वे अपने देश का शासन स्वयं कर सकें। इन्हें दूसरे विकसित देश की सहायता अपेक्षित है। विकसित देशों का ये दायित्व है कि वे उनके विकास में पूरी सहायता दें और जब तक ये अपना शासन करने में समर्थ नहीं हो जाते तब तक इनके हितों की देखभाल न्यास या अमानत यानी ट्रस्ट समझते हुए करें। इनका अपने स्वार्थ के लिए शोषण न करें।
जिन राष्ट्रों को न्यास का भार सौंपा गया है, ऐसे राज्य हैं ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, अमेरिका और ब्रिटेन। रूस, चीन एवं फ्रांस सुरक्षा परिषद के ऐसे स्थायी सदस्य देश हैं जिनके शासन में कोई न्यास क्षेत्र नहीं है। प्रन्यास परिषद में वर्तमान में बारह सदस्य हैं, जिनमें चार प्रबंधकर्ता देश, तीन सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य होने के कारण स्थायी सदस्य और पाँच निर्वाचित सदस्य हैं। नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में अमेरिका द्वारा प्रशासित प्रशांत द्वीप पलाऊ के स्वतंत्र होने के साथ ही प्रन्यास परिषद के कार्य लगभग समाप्त हो गए हैं। पाँच, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ़ जस्टिस। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना हेग, नीदरलैंड में तीन अप्रैल 1946 ईस्वी को की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की संविधि में पाँच अध्याय तथा सत्तर अनुच्छेद हैं। इसमें न्यायाधीशों की संख्या पंद्रह रखी गई है। इनकी नियुक्ति नौ वर्षों के लिए होती है। प्रत्येक तीन वर्ष बाद पाँच न्यायाधीश अवकाश ग्रहण करते हैं। कोई भी दो न्यायाधीश एक ही देश के नहीं हो सकते। न्यायाधीश अपने में से ही एक अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को तीन वर्ष के लिए चुनते हैं। न्यायालय का कोरम। कार्यवाही संचालन के लिए न्यायाधीशों की न्यूनतम संख्या नौ है। न्यायालय की सरकारी भाषाएँ फ्रेंच तथा अंग्रेज़ी हैं। इस न्यायालय में भारत के नागेंद्र सिंह अध्यक्ष के रूप में तथा आर एस पाठक न्यायाधीश के रूप में कार्य कर चुके हैं। और छह, सचिवालय, सेक्रेटरिएट। सचिवालय संयुक्त राष्ट्र संघ के दिन प्रतिदिन के कामों को निपटाता है। सचिवालय का प्रमुख महासचिव होता है, जिसे महासभा द्वारा सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर पाँच वर्ष की अवधि के लिए नियुक्त किया जाता है। महासचिव को दोबारा भी नियुक्त किया जा सकता है। घोषणा पत्र के अनुसार महासचिव संगठन का मुख्य प्रशासनिक अधिकारी होता है। एक जनवरी 2007 से दक्षिण कोरिया के विदेश मंत्री बान की मून संयुक्त राष्ट्र संघ के नए महासचिव हैं। संयुक्त राष्ट्र महासचिव। एक त्रिगवेली, नॉर्वे। कार्यकाल फरवरी 1946 ईस्वी से नवंबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी तक। विवरण, नवंबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में स्वयं पद से इस्तीफा दिया। दो, डेक हैमरसोल्ड, स्वीडन। कार्यकाल अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन से सितंबर 1961 ईस्वी तक। विवरण, सितंबर 1961 ईस्वी में अफ्रीका में हवाई दुर्घटना में मृत्यु। तीन, यूथॉन्ट, म्यांमार। कार्यकाल नवंबर 1961 से दिसंबर 1971 ईस्वी तक। विवरण, नवंबर 1961 ईस्वी में कार्यवाहक महासचिव बनाए गए। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में महासचिव बनाए गए।
कुर्त वाल्दीहिम, ऑस्ट्रिया। कार्यकाल जनवरी 1972 से दिसंबर 1981 तक। विवरण, दो कार्यकाल पूरे किए। Javier Perez de Cuellar, Peru. कार्यकाल जनवरी 1982 से दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी तक। विवरण, दो कार्यकाल पूरे किए। बुतरस बुतरस घाली, मिस्र। कार्यकाल जनवरी उन्नीस से उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी तक। विवरण, एक कार्यकाल पूरा किया। कोफी अन्नान, घाना। कार्यकाल जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी से 2006 ईस्वी तक। विवरण, दो कार्यकाल पूरे किए। और बान की मून, दक्षिणी कोरिया। कार्यकाल जनवरी 2007 से। संयुक्त राष्ट्र स्टाफ कॉलेज अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ के प्रशिक्षण केंद्र के कैंपस के साथ तुरिन, इटली में स्थापित किया गया है। संयुक्त राष्ट्र विशिष्ट अभिकरण एवं अन्य संगठन। एक, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण आईएईए स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रिया। भूमिका परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग को प्रोत्साहन देना। संगठन दो, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ स्थापना 11 अप्रैल 1919 ईस्वी। मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका, श्रमिकों की स्थिति में सुधार एवं उनके जीवन स्तर को उन्नत करना। उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में संगठन को उसकी पचासवीं वर्षगांठ पर नोबेल शांति पुरस्कार मिला। संगठन तीन, विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO स्थापना 7 अप्रैल 1948 ईस्वी। मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका, विश्व के समस्त लोगों के स्वास्थ्य के उच्चतम संभव दशा को प्राप्त करना। संगठन चार, संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ स्थापना 16 अप्रैल 1945 ईस्वी। मुख्यालय रोम, इटली। भूमिका, विश्व भर में कृषि एवं पोषण स्तर में सुधार लाकर जीवन स्तर को बढ़ाना। संगठन पाँच, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ स्थापना 27 दिसंबर 1945 ईस्वी। मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका। भूमिका, सदस्य देशों को विदेशी विनिमय में सुविधा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं भुगतान को प्रोत्साहन एवं सदस्य देशों की आर्थिक उन्नति में मदद के लिए अंतर्राष्ट्रीय तंत्र की मजबूती।
संगठन छह, यूनेस्को। स्थापना 4 नवंबर 1946 ईस्वी। मुख्यालय पेरिस, फ्रांस। भूमिका विश्व भर में शांति के लिए शिक्षा, विज्ञान तथा संस्कृति के क्षेत्र में सक्रिय योगदान कर राष्ट्रों के मध्य निकटता की भावना का निर्माण करना। संगठन सात, सार्वभौम डाक संघ यूपीयू। स्थापना 9 अक्टूबर 1874 ईस्वी को सामान्य डाक अभिसमय पर हस्ताक्षर। 1948 ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र अभिकरण बना। मुख्यालय बर्न, स्विट्जरलैंड। भूमिका, लोगों के बीच संचार बढ़ाने के उद्देश्य से विश्व भर में डाक सेवाओं के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग करना। संगठन विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक। स्थापना 1945 ईस्वी। मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका। भूमिका उत्पादन एवं विकास प्रयोजनों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पूंजी के विनिमय को प्रोत्साहन। संगठन नौ, अंतर्राष्ट्रीय दूर संचार संघ आईटीयू। स्थापना अठारह ईस्वी। मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका दूर संचार के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। संगठन दस, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन आईसीएओ। स्थापना 7 दिसंबर 1944 ईस्वी। मुख्यालय मॉन्ट्रियल, कनाडा। भूमिका अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन के मानदंड तथा नियम निश्चित करना और नागरिक उड्डयन की समस्याओं का अध्ययन तथा उनका निदान प्रस्तुत करना। संगठन ग्यारह, विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यूएमओ। स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी। मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका मौसम विज्ञान के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में अभिवृद्धि, प्राकृतिक आपदाओं को कम करने में मौसम विज्ञान का प्रयोग तथा मौसम विज्ञान के क्षेत्र में शोध एवं प्रशिक्षण को प्रोत्साहन। संगठन बारह, अंतर्राष्ट्रीय सामुद्रिक व्यापार संगठन आईएमओ। स्थापना 17 मार्च उन्नीस सौ अठावन ईस्वी। मुख्यालय लंदन, ब्रिटेन। भूमिका नौ परिवहन के क्षेत्र में सुरक्षा नियमों का निर्धारण तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में वृद्धि। संगठन तेरह, संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन यूएनआईडीओ। स्थापना नवंबर 1966 ईस्वी। मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रेलिया। भूमिका विश्व भर में लोगों की समृद्धि, आर्थिक मजबूती तथा जीवन स्तर में सुधार के लिए औद्योगिक आधार तैयार करना। संगठन चौदह, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन।
WIPO स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी, मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका बौद्धिक संपदा, औद्योगिक और कॉपीराइट के लिए सम्मान बढ़ाना, बौद्धिक संपदा को संरक्षण तथा उसके उपयोग में तेजी लाना। संगठन पंद्रह, विश्व व्यापार संगठन WTO, स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी, मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड। भूमिका बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रणाली के लिए संस्थागत तथा कानूनी आधार उपलब्ध कराना। संगठन 16, अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष IFAD, स्थापना 13 जून 1976 ईस्वी, मुख्यालय रोम, इटली। भूमिका विकासशील देशों में निम्न वर्गों को उन्नत खाद्य उत्पादन तथा पोषाहार के साधन जुटाने में मदद करना। संगठन 17, विश्व पर्यटन संगठन WTO, स्थापना 1925 ईस्वी, मुख्यालय मैड्रिड, स्पेन। भूमिका पर्यटन के माध्यम से आर्थिक वृद्धि एवं रोजगार के अवसर पैदा करना, पर्यावरण संरक्षण तथा पर्यटन के विरासत स्थलों को प्रोत्साहित करना तथा पर्यटन के माध्यम से विश्व में लोगों को निकट लाना। संगठन 18, रासायनिक हथियार निषेध संगठन OPCW, स्थापना 29 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी, मुख्यालय द हेग, नीदरलैंड्स। भूमिका रसायन विज्ञान के शांतिपूर्ण उपयोग को सुनिश्चित करना, रासायनिक हथियारों के विकास, निर्माण, भंडारण तथा प्रयोग को रोकना। और संगठन 19, व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन CTBT, स्थापना 19 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी, मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रिया। भूमिका CTBT व्यापक परमाणु प्रतिबंध संधि के प्रावधानों को भूमंडलीय स्तर पर प्रमाणीकरण।